ही ना संविधान दिवस में संविधान के अनदेखी। आज जो है पूरे देश में जनजाति गौरव दिवस मनाया जा रहा है ना। झारखंड के महापुरुषों को सम्मान देते हुए हमारे शहीद बिरसा मुंडा के वंशज यहाँ खड़े हैं। सिर्फ माला पहनाने से होगा नहीं, सच्ची श्रद्धांजलि तब होगी जब धरती आबा बिरसा मुंडा के आंदोलन, उनके आदर्शों, उनके आंदोलन के बाद जो छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट 1908 बचे, उनके प्रावधानों को अनुपालन करेंगे, तब उनके प्रति हमारी सच्ची श्रद्धांजलि है। हमारे संथाल परगना एरिया में संताल ही चेयरमैन होगा, उरांव चेयरमैन नहीं होगा। तो यहाँ पर समुदाय को आरक्षण दी गई है पी पेशा कानून में। 243 आपका जो 244(1 एरिया में पी पेशा की धारा 4G के अनुसार आरक्षण की व्यवस्था है जो समुदायों को दी गई है। खूंटी में मुंडा ही चेयरमैन होगा, मुंडा समुदाय, संथाल नहीं हो सकता, उरांव नहीं हो सकता है। छोटानागपुर एरिया में उरांव समुदाय के लोग ही चेयरमैन होंगे। यहाँ, यहाँ पॉपुलेशन की आबादी की बात नहीं है, वो जिक्र है 243D जो समान क्षेत्र के लिए है। क्योंकि राज्य को कौन चला रहा है, हम आपको, हम राज्य को जो है राज्य सरकार और उनके कानूनी सलाहकार लोग। अब टीएससी को देखिए, टीएससी में गवर्न, माननीय गवर्नर को अधिकार है नियमावली बनाने का। राज्य सरकार क्यों ऐसा की? क्योंकि कानूनी सलाहकार ने उनको सलाह दिया। और दुखद स्थिति है कि ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल का गठन ही असंवैधानिक तरीके से हुआ है। जिस राज्य का मुख्यमंत्री आदिवासी हो, जिस राज्य में राज्यपाल आदिवासी रही हो, जिस राज्य में विपक्ष का नेता आदिवासी रहा हो, जिस राज्य में शहीदों पहले पहले बार आदिवासी, अ, पूर्वज लोग हमारे शहीद हुए हैं, उस राज्य में अगर कानून का अनुपालन नहीं हो, इससे बड़ी तकलीफदेह बात क्या होगी जब जनजाति गौरव दिवस हम मना रहे हैं।
आप सभी को संविधान दिवस की पहले तो बधाई। और आ, ये आज जो हम टॉपिक पे डिस्कशन करने जा रहे हैं इसको ध्यान से सुनिएगा। वो लोग भी सुनिए जो म्युनिसिपल इलेक्शन का विरोध कर रहे हैं रोस्टर की वजह से, वो लोग भी सुनिए जो म्युनिसिपल इलेक्शन नहीं चाहते हैं, और जो एसटी जो चाह रहे कि हमारे लिए रिजर्व हो वो उनको भी सुनना चाहिए। दरअसल पी पेशा और सिर्फ पेशा का भी अंतर को आपको समझना होगा। और जो हाल फिलहाल में राज्य सरकार जो प्रोजेक्ट बिल्डिंग में टीएससी की बैठक की, उनके सारे सदस्य और चेयरमैन, और वहाँ से जो मुद्दे उठे उसको भी आपको समझने की ज़रूरत है। ये सिर्फ आदिवासियों की कहानी नहीं है, जो भी शेड्यूल एरिया में रहते हैं उन सबको इस बात को ध्यान से सुनना चाहिए।
एक तबका ये है जो चाहता है कि चुनाव हो, हमारा अपना चेयरमैन हो, हमारा अपना मेयर हो, डिप्टी मेयर हो, वार्ड पार्षद हो और तमाम लोग। दूसरा तबका ये भी है जो कहता है कि नहीं, हमारा जो कस्टमरी लॉ है वो फॉलो होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसकी अधिकार और इसका जो ताकत है हमें संविधान ने ही दिया है। हमारे साथ विक्टर माल्टो जी हैं, तो आपको विस्तार से तो अभी हम नहीं बताएंगे, पर पॉइंट्स इसको आप समझिए। दादा, सबसे बड़ा बात है कि आप कह रहे हैं कि हमारे शेड्यूल एरिया में चुनाव होने का कोई औचित्य ही नहीं है, हमारा खुद का अपना स्टाइल है, परफॉर्मेंस है, और उसी के आधार पे हमारे ग्राम प्रधान, मानकी मुंडा, ये राजा पहाड़ा, ये सब चलता है और इसका हमको संविधान से इजाज़त है। अभी चर्चा इसलिए ज़्यादा गर्म हो गई है कि फिर से राज्य में म्युनिसिपल इलेक्शन होना है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि उनको अधिकार मिल रहा है, लिहाजा इसलिए विरोध शुरू हो गया है। आप उनको कैसे सेटिस्फाइड किए?
देखिए, उनके सेटिस्फेक्शन के लिए हम काम नहीं कर रहे हैं। हम भारत के संविधान के प्रावधानों को सम्मान देते हुए उन्हें बचाने के लिए हम काम कर रहे हैं लोकतांत्रिक ढंग से। जब संविधान में यह व्यवस्था कर दी गई है कि अनुसूचित क्षेत्र में पंचायत राज व्यवस्था और नगर पालिका के व्यवस्था लागू नहीं होंगे तो नहीं होंगे। हमें संविधान को सम्मान देना है। अब हम अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए ही माननीय संसद ने पी पेशा कानून बनाया। तो पी पेशा का फुल फॉर्म है the provisions of the panchayat extension to the schedule area act 1996, जिस पर राष्ट्रपति महोदय ने दिनांक 24 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को अपने लिखित सहमति दी। तो the provisions of the panchayat, मैंने आदिवासी पंचायत के 23 प्रावधानों का विस्तार हुआ है अनुसूचित क्षेत्रों में।
पूरे देश का बात छोड़ दे, झारखंड में उसके बाद तीन इलेक्शन हो गए।
तो पूरा करने दीजिए इसको। तो जब पी पेशा के 23 प्रावधानों का विस्तार हुआ है तो 23 प्रावधानों को लागू कर देना चाहिए सरकार को, क्योंकि आज 26 साल हो गए और एक साल के अंदर ही नियमावली बनानी थी, नहीं तो इसके प्रावधान शेड्यूल एरिया में स्वतः लागू हो जाएंगे। तो पी पेशा कानून अनुसूचित क्षेत्र के निवासियों के लिए स्वशासी जिला परिषद और परंपरागत ग्राम सभा की स्थापना की इजाजत दे दिया है।
और नगर पालिकाओं के प्रावधानों पर रोक लगाया गया है। तो पीपेसा की धारा चार ओ है ना, वही नगर निगम के कार्यों का भी संचालन करेगा। यही कारण है कि माननीय संसद ने आज तक आर्टिकल 243 जेड सी थ्री के तहत नगर पालिकाओं के प्रावधानों को अनुसूचित क्षेत्रों पर विस्तार नहीं किया है। तो जब पार्लियामेंट ही नहीं किया है तो यहाँ रोस्टर का सवाल नहीं होता है।
ठीक है, तो अब ये सवाल उठेगा कि लगातार तीन इलेक्शन हो गए, अगर मान लीजिए राज्य में पंचायत से लेके और
ऐसा ऐसा राइट राइट ऐसा है,
तो ये तो बेसलेस हो गया ना।
बेसलेस नहीं है। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि अगर कोई असंवैधानिक कानून किसी राज्य में चल रहा है तो इसका मतलब यह नहीं कि गलत कानून चलता रहे। गलत कानून की समीक्षा होगी और पार्लियामेंट का जो कानून है, जो सर्वोपरि है, सर्वोपरि संसद है, उसके कानून ही लागू होंगे, क्योंकि वहाँ स्वच्छ और शांति, स्वच्छ प्रशासन और शांति की व्यवस्था उद्देश्य है। यहाँ पंचायत नगर पालिका इसलिए लगाए गए कि यहाँ लोगों का रीति रिवाज, संस्कृति बचे ही और शांति और स्वच्छ प्रशासन हो तब ना उनका उन्नति होगा।
राज्य सरकार का आपका विरोधाभास कहाँ दिखता है जब आप कोर्ट गए हैं इस पूरे मामले को ले?
राज्य सरकार कोर्ट में गुमराह करने वाला शपथ दाखिल करती है। पंचायत राज विभाग कोर्ट में कहता है कि हमने ऑटोनोमस काउंसिल दे दिया है, स्वशासी जिला परिषद दे दिया है।
ये एफिडेविट से कहा,
एफिडेविट कही है ना, बहुत दुखद बात है। हम लोग को आज क्यों आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ा? सरकार कोर्ट को एफिडेविट फाइल करके दी है, हमने पी पेशा के सभी प्रावधान लागू कर दिए हैं और पंचायत राज विभाग के अधिकारी आरटीआई का जवाब देते हैं कि अभी पेशा के नियमावली प्रक्रियाधीन है। ये दोनों पेपर हमारे पास है, हम आपको दे सकते हैं, अभी है हमारे पास। कोर्ट का एफिडेविट भी है और आरटीआई
सरकार कुछ कह रही है कोर्ट में, यहाँ कुछ कहा जा रहा है,
तो पेपर दे रहे हैं ना आपको, सरकार पेपर दिखाए, हम तो आपको पेपर दे रहे हैं। पेपर से बड़ा सबूत क्या हो सकता है? कोर्ट का पेपर आपको हम देंगे, आरटीआई का पेपर जवाब देंगे, म्यूनिसिपैलिटी का एक्सटेंशन नहीं हुआ है उसका 19 मई 2021 का लेटर दिखाएंगे आरटीआई का, पहले का भी मेरे पास तीन चार लेटर आरटीआई का कि माननीय संसद ने नगर पालिकाओं के प्रावधानों को अनुसूचित क्षेत्र में विस्तार नहीं किया है।
तो एक्सटेंशन नहीं किया, फिर ये लोग काम कैसे कर रहे हैं?
वही ना है, यही ना संविधान दिवस में संविधान के अनदेखी, संविधान दिवस में भारत के संविधान के प्रावधानों के अनदेखी। आज जो है पूरे देश में जनजाति गौरव दिवस मनाया जा रहा है ना, झारखंड के महापुरुषों को सम्मान देते हुए हमारे शहीद बिरसा मुंडा के वंशज यहाँ खड़े हैं, सिर्फ माला पहनाने से होगा नहीं, सच्ची श्रद्धांजलि तब होगी जब धरती आबा बिरसा मुंडा के आंदोलन, उनके आदर्शों, उनके आंदोलन के बाद जो छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट 1908 बचे, उनके प्रावधानों को अनुपालन करेंगे, तब उनके प्रति हमारी सच्ची श्रद्धांजलि है।
तो अब जब सरकार फिर से एक इलेक्शन म्युनिसिपल कराने जा रही है तो आप लोग उसका क्या चाहते हैं कि सरकार इसको रोक दे, जो पुराने में गलती हुआ उसको आगे नहीं बढ़ाए?
यही ना मांग हम किए हैं। इन ये जो हमने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, चूँकि हम लोग देखिए, हम लोग बुद्धिजीवी वर्ग है, अनुशासित ढंग से लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को सम्मान देते हुए, है ना, आप चूँकि लोकतांत्रिक व्यवस्था के चौथे स्तंभ है, आपको बुला करके तमाम संवैधानिक प्रावधानों से वस्तु स्थिति से अवगत कराया है। आने वाले समय में किसी भी तरह की जानकारी आप लोग को चाहिए तो हम लोग उपलब्ध रहेंगे।
एक हाइपोथेटिकल सवाल है, आप चाहे तो जवाब दे सकते हैं, नहीं दे सकते। कुछ लोग कहेंगे कि पंचायत में तो एकल पद रिजर्व है और हम ही लोग चयन करते हैं, तो एक तरह से कहिए कि उन्हीं के बीच का है, तो ये भी स्वशासित एक तरह की प्रणाली हो गई, ऐसा भी तर्क दे सकते हैं लोग।
इसका जवाब हम दे रहे हैं आपको, ठीक है। हमारा जो संसदीय कानून पी पेशा उन्नीस सौ छियानवे है, उसमें आरक्षण का जिक्र सेक्स धारा फोर जी में है। फोर जी आप देखेंगे तो उसमें आरक्षण ना जनसंख्या को नहीं दी गई है, आरक्षण कम्युनिटी को दी गई है। फॉर एग्जाम्पल, हो के जिला में, हो समाज, हो आदिवासी समाज के अनुसूचित जिले में हो समाज के व्यक्ति ही चेयरमैन होंगे ऑटोनॉमस काउंसिल के। छोटानागपुर एरिया में उरांव समाज के लोग ही चेयरमैन होंगे। लोहरदगा में, लातेहार में, गुमला में, ठीक है, सिमडेगा में अगर खड़िया समाज की आबादी अधिक है तो खड़िया समाज के लोग चेयरमैन होंगे। हमारे संथाल परगना एरिया में संताल ही चेयरमैन होगा, उरांव चेयरमैन नहीं होगा। तो यहाँ पर समुदाय को आरक्षण दी गई है पी पेशा कानून में। 243 आपका जो 244 वन एरिया में पी पेशा की धारा फोर जी के अनुसार आरक्षण की व्यवस्था है जो समुदायों को दी गई है। खूंटी में मुंडा ही चेयरमैन होगा, मुंडा समुदाय, संथाल नहीं हो सकता, उरांव नहीं हो सकता है। छोटानागपुर एरिया में उरांव समुदाय के लोग ही चेयरमैन होंगे। यहाँ यहाँ पॉपुलेशन की आबादी की बात नहीं है, वो जिक्र है 243 डी जो समान क्षेत्र के लिए है। अंतर हुआ ना, ये देखिए।
अब एक दो विषय होता है कि इतना वर्ष पार हो गया, चुनाव हुआ, पैसा खर्च हुआ, डेवलपमेंट का, का तो ये तो कोई आधार ही नहीं था इसका पैसा खर्च का।
तो इसलिए हमने इस्तेमाल किया है ना, सरकारी खजाना का दुरुपयोग हुआ।
ये हालांकि चार शब्द है लेकिन बहुत
विभाग और जिला प्रशासन तो ये कहेगा कि भाई हमने सड़क बनाया, हमने पानी टंकी दिया, हमने इस तरीके के विकास काम किया, और वो भी वो किया जो ग्राम सभा ने हमको कहा। तो वो ग्राम सभा और आपका जो कस्टमरी लॉ का ग्राम सभा है, दोनों में तो डिफरेंस हो गया।
दिन से हुआ ना, वो जो ग्राम सभा का जिक्र है वो राज्य विधानसभा बनाए हुए कानून के अनुसार चलती है, और हमारा जो परंपरागत ग्राम सभा है वो पी पेशा के जो तेईस प्रावधान है ना, उनको पूरी करने के लिए वो काम करेगी। तो हमें ठगा गया, क्योंकि राज्य को कौन चला रहा है? हम आपको, हम राज्य को जो है राज्य सरकार और उनके कानूनी सलाहकार लोग। आप टीएससी को देखिए, टीएससी में गवर्न माननीय गवर्नर को अधिकार है नियमावली बनाने का। राज्य सरकार क्यों ऐसा की? क्योंकि कानूनी सलाहकार ने उनको सलाह दिया। और दुखद स्थिति है कि ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल का गठन ही असंवैधानिक तरीके से हुआ है। जिस राज्य का मुख्यमंत्री आदिवासी हो, जिस राज्य में राज्यपाल आदिवासी रही हो, जिस राज्य में विपक्ष का नेता आदिवासी रहा हो, जिस राज्य में शहीदों पहले पहले बार आदिवासी पूर्वज लोग हमारे शहीद हुए हैं, उस राज्य में अगर कानून का अनुपालन नहीं हो, इससे बड़ी तकलीफदेह बात क्या होगी जब जनजाति गौरव दिवस हम मना रहे हैं।
शुक्रिया। अब इस बात को आप और भी रिसर्च कीजिए, पढ़िए कि आखिर इन लोगों का डिमांड क्या है और क्या वो संवैधानिक है कि नहीं। दावा है कि जो सरकार अभी तक करती आ रही वो दरअसल असंवैधानिक है, क्योंकि इसको लेकर ऑलरेडी संविधान में प्रोविज़न है। तो अब कानून ना पढ़ के समस्या जब उत्पन्न हुई तब फिर चर्चा होना, और उस समय जो भी एक व्यवस्था आपस में मिल के तय कर लिया गया उसी को लागू कर दिया गया। सोचिएगा दोनों में अंतर क्या है, ऑन द स्पॉट लिया गया फैसला या फिर संविधान के तहत लिया गया फैसला। आप इसका व्याख्या कीजिएगा, फिर आपको समझ में आएगा कि इनका डिमांड जायज़ है या नहीं। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.